दोस्तो अक्सर हम चाय को ज़ादा ज़ादा देर तक उबालते हैं यह सोच के कि हमें ज़ादा सुआद आएगा बहुत ही बढ़िया टेस्टी बनेगी महमान भी खुश होएंगे और हमें भी अपने आपको बढ़िया सुआ देने में मजा आएगा लेकिन आप क्या जानते है इस चाय बनाने का सही तरीका नहीं है चाय को जादा देर तक उबालने में हमें धेर सारी दिक्कते आ सकती है जैसे पेट में गैस जैसे हमारा शुगर लेवल बढ़ जाना तो दोस्तों आपको इसारी मुसीबते ना हो पेट में गैस ना हो चाय को कभी भी जादा देर तक उबालना नहीं चाहिए दोस्तों दरसल मुद्दे की बाती है कि चाय में एक टैनिन नाम का पदार्थ रिलीज होता है जब हम इसे जादा देर तक उबालने की वज़े से टैनिन नाम का जो ये एक पदार्थ होता है release होने की वज़े से हमारे पेट की acidity को भी बढ़ाता है पेट में गड़बड़ी रहती है, कबजी हो सकती है समय पे हो सकता है, पेट भी fresh ना हो सके तो चाय बनाने का फिर आप सब सोच रहे होंगे क्या सही तरीका है, कैसे बनाए जैसे की मैंने आपको बताया है, हमारे पेट में acidity तो बढ़ाता ही है साथ में हमारा weight भी बढ़ा सकता है और लगबग अगर हमने 3-4 बार दिन में चाय पी ली तो कितनी जादा acidity बढ़ा सकता है और acidity को control करने के लिए हम जादा खाएंगे जादा खाएंगे नहीं, तो हमारे पेट में शरीर में तेजाब भी बन सकता है उससे क्या होगा, मोटापा भी घड़ सकता है तो हमें मोटापा भी नहीं बढ़ाना, पेट में acidity भी नहीं रखनी और हमें चाय तो स्वादिश चाहिए चाहिए, तो उन सारी बातों को मदे नज़र रखते हुए कि मैंने सोचा आपके लिए एक बहुत informative वीडियो बना देता हूँ आपको बदाया जाए कि चाय में दोस्तों हम जो तरीका फॉलो कर रहे हैं वो अंग्रेजों का बनाया तरीका नहीं है चाय का इजात अंग्रेजों ने करा था लेकिन हम चाय को कभी बिस्केट, कभी नमकीन के साथ खाते हैं पहले ही इसमें चीनी होती है जो हमारे वेट को बढ़ा सकती है हमारी एसिडिटी को बढ़ाती है साथ ही में हम इसमें बिस्केट, नमकीन लेके शरीर का ओयल भी बढ़ाते हैं फैट भी बढ़ाते हैं और मोटापा भी बढ़ाते हैं कहीं ना कहीं देर तक उबालते हैं सोचते हैं इसी से स्वाद आएगा लेकिन अंग्रेजों ने जो चाय का बनाने का तरीका बनाया था चाय का इजात तो उन्हों ने करा लेकिन चाय का आपको बताया चाय उबालने का ये एक सही तरीका नहीं है क्योंकि इससे हमारे पेट में एसीडिटी बढ़ सकती है टैनिन नाम का बदार्थ है यह सारी बाते तो मैंने आपको बताई लेकिन आपके मन में यही सवाल आ रहा होगा बार-बार कि फिर हम क्या करें कैसे चाय को बनाए कि हमारे को पेट में एसीडिटी ना हो मोटापा ना वड़े क्योंकि अगर हमने तीन-चार बार दिन में ऐसे चाय पी ली तो चार-पांच छे चमश तो चीनी भी शरीर में चली की मोटापे का घर जिसे हम कहते हैं अगर आपको अगर चीनी से दिक्कत है तो साथ ही में दोस्तों एसीडिटी भी तीन-चार बार चाय की रूप में पेट में चली गई इसका मतलब क्या है यह हमारा पूरे दिन भर का डैजेशन बिगाट सकती है कहीं नथे तो असली रूप क्या है वही आपके मन में सवाल है और क्या आप देर देर तक चाय पती के साथ चाय में फरक नहीं होता वो सारी विशेश बाते मैं इस वीडियो में कवर करने की पूरी कोशिश करूंगा और यहीं बताऊंगा कि एक सही तरीका जो मैं फॉलो करता हूं मेरे लिए जिसने मेरे को अपनी कंट्रोल करता हूं उसमें मैं आपको बताता हूं मुझे क्या करना है तो चैपति को देर तक नहीं उबालना चैनि को चैपति में धोलना है ठोड़ा कम डालना है अगर आपको फणापा मुटापा भठता है जाए से दूद में बहुत ज़दा फैट होता है दूद में बहुत ज्यादा फैट होता है चार पांच बार हमने 100 Royal दूद लिया तो ल बहुत ही मिनिमम दूद के रास्ते से फैट मेरे शरीर में गया मैंने अभी तक चाय पत्ती नहीं डाली है ध्यान रखना और चाय पत्ती कहां डालूँगा वो भी आपको विशेश रूप से बताऊंगा हमने अच्छे से इसको घुमाया और पूरा बॉयल दिलाना है अब चाली मिश डालते हैं कोई लोग अध्रक डालते हैं कोई भी आप चीज पसंद करते हैं वह आप इसमें डाल सकते हैं साथ ही में अगर मोटापे का कोई बात है तो मैं सिर्फ आधा ही चमज चीनी आइड करने वाला हूं पूरा चमज भी ना करें और दोस्तों जैसे मैंने बहुत सारी चीज हम चाय में डालना पसंद करते हैं जैसे अद्रग हो गई दाल चीनी हो गई इलाइची हो गई लॉंग हो गई आप उनमें से अपनी जैसे मुझे पसंद है तो मैं इसमें अद्रग डाली और इसको पूरा बॉइल दिलाना है अच्छे से चाय पत्ती अभी तगनी डाली है सिर्थ दूद को बॉयल करना है प्रॉपर तरीके से बॉयल करना है कहीं भी बिल्कुल भी ऐसे ना लगे कि ठंडा हो गया पानी दूद का मिस्टन बॉयल हो चुका और आपने देखा ही था दूद हमने डाला ही कितना है तो इसको प्रॉपर बॉयल हमने दिला और अध्रक का रस हमने इस दूद में ले लिया अब चाय पत्ति को अलग से डालते हैं इससे क्या हुआ हमने चाय पत्ति को देड़ तक नहीं उबाला तो जो टैनिम नाम का प्रधार था जिसके वज़े से एसीडिटी होती भी है वो खेली नहीं कर पाया अपना हमने सिर्फ गरम पानी में हलकी सी चाय को घुमाया पूरा कलर दे दिया आपका स्वाथ दे दिया पहले भी दूद हमने इसलिए डाला था तीन चार चमज ताकि हम चाय का रूप दे सके कलर दे सके जो आप चाते इसलिए वो लोग मिल्क पाउडर डाल लिया करते थे बस आपने इसको अच्छे से उबाल लेना है और फिर इसको चान ले अब आपके मन में सवाल आएंगे आपके कमेंट्स आएंगे भई हम तो ऐसे ही पीता रहेंगे आप से हम आप हमें क्यों समझा रहे हो यह वो दोस्तों तो मैंने अपने एसलिए पेट की ऐसे कम करी मैंने मुटापा ऐसे कंट्रोल करा आपकी मर्जी है आप चाहें तो मैं तो इसको ऐसे पीता हूँ यह बिल्कुल टी बैग वाला काम हुआ हलकी सी नॉर्मल कच्छी चाय पत्ती डाली घुमाई और च्छान के पी गए इससे क्या हुआ हमने चाय पत्ती को जादा नहीं उबाला टैनिन नाम के प दिकत नहीं होगी मैं चलता हूँ प्लीज हमारे पेज को जरूर फॉल्व और सब्सक्राइब कर लीजेगा वीडियो को जरूर शेयर कीजिगा फ्रेंज